इस लेक्चर में हम एक CNC program को लिखने के सबसे आसान और सटीक तरीका के बारे में जानेंगे। प्रोग्राम लिखने का सबसे पहला स्टेप होता है प्रोग्राम नंबर असाइन करना, जो आमतौर पर ओ लेटर से शुरू होता है। मान लीजिए हमें पैंतालीसवां फोर्टी फिफ्थ प्रोग्राम लिखना है तो हम इसे ओ फोर्टी फाइव लिखेंगे। यह प्रोग्राम नंबर चार डिजिट तक जा सकता है, जो ज़ीरो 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 से नाइन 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 तक के रेंज में होता है। दूसरे स्टेप में हमें Sequence Numbers असाइन करने होते हैं। किसी स्पेसिफिक ऑपरेशन के लिए अगर हमें अलग-अलग टूल की जरूरत हो तो हम प्रोग्राम में सीक्वेंस नंबर का उपयोग करते हैं। उदाहरण के लिए N1 एक सीक्वेंस को रिप्रेजेंट कर सकता है। तीसरे स्टेप में कुछ प्री एग्जिस्टिंग कमांड्स को कैंसिल किया जाता है, जैसे कि G40 series tool nose radius compensation के लिए और G80 सीरीज। यह एक प्रिकॉशनरी मेजर है ताकि कोई दुर्घटना या गड़बड़ी न हो। हालाँकि यह मैंडेटरी नहीं है और इसे स्किप भी किया जा सकता है। प्रोग्राम की हर लाइन के अंत में सेमीकॉलन का उपयोग लाइन को टर्मिनेट करने के लिए किया जाता है, जिसे एंड ऑफ ब्लॉक कमांड कहा जाता है। अगले step machine home position select करना है। हमारे वर्क पीस का डायमीटर यहाँ 50 यूनिट्स है, जिसे हमें एक छोर से 25 यूनिट्स के स्पान पर 49 यूनिट्स तक रिड्यूस करना है। मान लीजिए टूल होल्डर में चार टूल्स टूल 1, 2, 3 और 4 लगे हैं। अगर किसी स्पेसिफिक टूल से ऑपरेशन करना हो तो पहले मशीन Home Position सेलेक्ट करनी होगी ताकि टूल चेंज कमांड दिया जा सके। लेकिन अगर टूल पहले से वर्कपीस के सामने हो तो यह जरूरी नहीं है। मशीन Home Position सेलेक्ट करने के लिए हम G28 U0 W0 command का उपयोग करते हैं। यहाँ U और W X और Z एक्सिस के लिए हैं, जो CNC लेथ में इंक्रीमेंटल कमांड्स के रूप में उपयोग होते हैं। इंक्रीमेंटल कमांड्स का उपयोग टूल को शॉर्टेस्ट रूट्स लेने के लिए किया जाता है ताकि साइकिल टाइम कम हो। टूल और ऑफसेट असाइन करने के लिए कमांड T0303 होती है। इसमें पहले दो डिजिट 03 टूल नंबर को दर्शाते हैं और अगला दो डिजिट 03 ऑफसेट नंबर को। अगर टूल लेफ्ट हैंड है और उसका मूवमेंट भी लेफ्ट वर्ड है तो हम M03 कमांड का उपयोग करेंगे। इसी तरह अगर लेफ्ट हैंड टूल का मूवमेंट राइटवर्ड हो तो M04 कमांड दी जाएगी। राइट हैंड टूल के लिए भी यही प्रिंसिपल लागू होता है। न्यूट्रल टूल के मामले में हम M03 या M04 में से कोई भी उपयोग कर सकते हैं। M03 स्पिंडल को क्लॉकवाइज घुमाने के लिए और M04 काउंटर क्लॉकवाइज के लिए होता है। spindle speed सेट करने के लिए S से शुरू होने वाली कमांड दी जाती है। उदाहरण के लिए 1800 आरपीएम सेट करने के लिए हमें S eighteen hundred लिखेंगे। पूरी कमांड इस प्रकार होगी M zero three S eighteen hundred semicolon. जैसे ही स्पिंडल सेट हो जाता है, मशीन काम शुरू कर देती है और coolant की आवश्यकता होती है। Coolant के लिए हम M07 कमांड का उपयोग करेंगे। टूल को वर्कपीस के सामने लाने के लिए सबसे पहले रैपिड पोजीशनिंग करना होता है। इसके लिए हम G00 कमांड का उपयोग करेंगे। पूरी कमांड होगी G00 X forty nine point zero Z two point zero semicolon. यहाँ Z axis पर इनिशियल कट के लिए 2.0 यूनिट डेप्थ ली गई है। इंटरपोलेशन, इस स्टेप में इंटरपोलेशन कमांड सेट की जाती है 01 Linear Interpolation के लिए, 02 क्लॉकवाइज सर्कुलर इंटरपोलेशन के लिए और 03 काउंटर क्लॉकवाइज सर्कुलर इंटरपोलेशन के लिए होता है। इस केस में हमें G01 Linear Interpolation का उपयोग करेंगे। पूरी कमांड होगी G zero one X forty nine point zero Z minus twenty seven point zero F zero point two semicolon. Tool को Home Position पर वापस लाने के लिए हम चौथा स्टेप दोहराते हैं G twenty eight U zero W zero semicolon. Desired outcome प्राप्त करने के बाद स्पिंडल और coolant को बंद करना होता है। स्पिंडल बंद करने के लिए M05 और coolant बंद करने के लिए M09 का उपयोग होता है। प्रोग्राम को समाप्त करने के लिए हमारे पास दो विकल्प हैं, M02 और M30। M02 प्रोग्राम को पूरी तरह बंद कर देता है, जबकि M30 प्रोग्राम को स्टॉप और रिवाइंड करता है। इसलिए जब तक अन्यथा निर्देश न हो, M30 कमांड का उपयोग करना बेहतर होता है। इस लेक्चर में हमने CNC program लिखने का सबसे बेसिक तरीका सीखा। भविष्य की लेक्चर में हम कुछ और वेरिएशन सीखेंगे, लेकिन यह फाउंडेशन हमेशा समान रहेगी। हमने पिछले लेक्चर में एब्सोल्यूट और इंक्रीमेंटल मोड में अंतर के बारे में चर्चा की थी। अगर आपसे वह लेक्चर छूट गया है तो कृपया उसे ध्यान से देखें ताकि इस लेक्चर को सही से समझ सकें। इस लेक्चर में हम Absolute mode का उपयोग करके एक CNC program लिखेंगे। यह वह प्रोडक्ट है जिसके लिए CNC program लिखा जाना है। इसमें हमें वर्कपीस के पंद्रह, फिफ्टीन मिलीमीटर डायमीटर का 15 मिलीमीटर लेंथ तक मेंटेन करना है, जिसके बाद 15 मिलीमीटर से 20 मिलीमीटर डायमीटर तक का टेपर देना होगा। फिर 20 मिलीमीटर डायमीटर को अगले 15 मिलीमीटर लेंथ तक मेंटेन करना है। क्लैंप एरिया प्रोग्राम में शामिल नहीं होगा। सबसे पहले हमें यह तय करना होगा कि यह ऑपरेशन टर्निंग, मिलिंग या ड्रिलिंग है। टर्निंग में वर्कपीस मूव करता है जबकि टूल स्टेशनरी रहता है, और मिलिंग और ड्रिलिंग में टूल मूव करता है जबकि वर्कपीस स्टेशनरी रहता है।
उपलब्ध आउटपुट को देखकर यह स्पष्ट है कि यह एक टर्निंग ऑपरेशन है। अब हम प्रोग्राम दोनों अप्रोच एब्सोल्यूट और इंक्रीमेंटल से लिखेंगे। इस लेक्चर में हम एब्सोल्यूट अप्रोच से शुरू करेंगे। एब्सोल्यूट और इंक्रीमेंटल अप्रोचेज में सबसे बुनियादी अंतर जी कोड के उपयोग में होता है। G90 को एब्सोल्यूट अप्रोच के लिए उपयोग किया जाता है, जबकि G91 को इंक्रीमेंटल अप्रोच में। एब्सोल्यूट अप्रोच में डिजायर्ड शेप को कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम के अनुसार प्राप्त किया जाता है। अब हम उस वर्कपीस के साइज को डिफाइन करेंगे जिस पर ऑपरेशन किया जाना है। इस उदाहरण में हमें 20 मिलीमीटर डायमीटर वाला सर्कुलर बार चाहिए, यही हमारा वर्कपीस होगा। हमें यह भी तय करना है कि टूल कहां से मूवमेंट शुरू करेगा। इस लेक्चर में हम O पॉइंट को डेटम पोजीशन मानेंगे और टूल इस पॉइंट से पॉइंट वन, पॉइंट टू, पॉइंट थ्री और पॉइंट फोर की ओर मूव करेगा। अब हम एक्स और जेड एक्सिस को टेबल फॉर्मेट में लिखेंगे ताकि प्रोग्राम लिखने से पहले मैथमेटिकल डिडक्शन कर सकें। Points X axis in millimetre, Z axis in millimetre. Datum 0.0 X axis में है और 0.0 जेड एक्सिस पर है। पॉइंट नंबर वन एक्स एक्सिस में 7.5 mm है, जेड एक्सिस में 0.0 है। पॉइंट नंबर टू एक्स एक्सिस में 7.5 है और जेड एक्सिस पे माइनस फिफ्टीन पॉइंट जीरो है। पॉइंट नंबर थ्री एक्स एक्सिस में 10.0 मिलीमीटर है और जेड एक्सिस पर माइनस ट्वेंटी पॉइंट जीरो मिलीमीटर है। पॉइंट नंबर फोर एक्स एक्सिस पे 10 मिलीमीटर है और जेड एक्सिस पे माइनस थर्टी फाइव मिलीमीटर है। अब हम एब्सोल्यूट mode का प्रोग्राम लिखेंगे। आइए प्रोग्राम की हर लाइन या ब्लॉक को एक-एक करके समझेंगे। प्रोग्राम नंबर पहला लाइन प्रोग्राम नंबर दर्शाता है जो 0000 से 9999 के बीच कुछ भी हो सकता है। टूल मूवमेंट रैपिड मूवमेंट के लिए G00 कमांड का उपयोग होता है। मैट्रिक यूनिट्स G21 कमांड को डायमेंशंस और मिलीमीटर में स्पेसिफाई करने के लिए उपयोग करते हैं। अगर इंच में डायमेंशंस होते तो हम G20 का उपयोग करते। ऑफसेट G54 से ऑफसेट सेट किया जाता है। Absolute mode absolute approach specify करने के लिए हम G90 कमांड का उपयोग करते हैं। Feed rate per minute G94 command से मशीन को बताया जाता है कि फीड पर मिनट का उपयोग हो रहा है। अगर फीड पर रेवोल्यूशन चाहिए तो हम G95 का उपयोग करते हैं। टूल चेंज कमांड्स, टूल बदलने के लिए M06 कमांड का उपयोग करते हैं। उदाहरण के लिए टूल नंबर वन को सेलेक्ट करने के लिए T0101 लिखा जाता है। स्पिंडल स्टार्ट M03 से स्पिंडल को क्लॉकवाइज घुमाया जाता है, जबकि M04 से counter clockwise. Spindle speed, spindle की स्पीड सेट करने के लिए S1000 लिखा जाता है, जो 1000 रिवोल्यूशन पर मिनट RPM दर्शाता है। Coolant ऑन M08 से coolant चालू किया जाता है। टूल की इनिशियल पोजीशन के लिए G00, X11.0, Z0 लिखा जाता है ताकि टूल सीधे वर्कपीस से न टकराए।
Zero point five.
मशीनिंग ऑपरेशन शुरू करने के लिए G01 कमांड का उपयोग होता है, जो Linear Interpolation को दर्शाता है। टूल को X 0.0 पोजीशन पर लाने के लिए कमांड दी जाती है और फीड रेट F 200 मिलीमीटर पर मिनट रखा जाता है। तो डेटम पोजीशन अब टूल को Z एक्सिस पर डेटम पोजीशन Z 0.0 पर लाया जाएगा। फिर टूल को वर्कपीस के डायमेट्रिकली एंड तक ले जाने के लिए X 10.0 लिखा जाएगा। 15 millimetre cut desired 15 millimetre diameter maintain करने के लिए X 7.5 Z minus fifteen point zero लिखा जाता है।
अब 20 मिलीमीटर डायमीटर को 5 मिलीमीटर स्पैन तक Z एक्सिस में बनाए रखने के लिए x 10.0 z minus twenty point zero लिखा जाएगा। टूल को फाइनल स्पैन पर ले जाने के लिए z minus thirty five point zero लिखा जाएगा।
ऑपरेशन पूरा होने के बाद टूल को रैपिडली रिट्रैक्ट करने के लिए G00 X12.5 Z20.0 लिखा जाएगा ताकि टूल वर्कपीस से दूर हो जाए। मशीन के जीरो पोजीशन पर वापस लाने के लिए हम G28 X0.0 Z0.0 command का उपयोग करेंगे। Coolant को बंद करने के लिए M09 कमांड का उपयोग करेंगे। प्रोग्राम को समाप्त करने के लिए M30 कमांड का उपयोग किया जाएगा, जो प्रोग्राम को स्टॉप और रिवाइंड करता है। इस लेक्चर में हमने Absolute mode में CNC program लिखने का तरीका सीखा। भविष्य के लेक्चर में हम इंक्रीमेंटल मोड के बारे में चर्चा करेंगे, लेकिन इस लेक्चर में समझाया गया फाउंडेशन सभी प्रोग्राम के लिए समान रहेगा।